दोस्तों, आज मैं आपके सैमसंग के डिवाइस की बहुत ही अमेजिंग कस्टमाइजेशन के बारे में यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो ये कस्टमाइजेशन आपने कैसे करनी है, कोई भी एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, आप घबराइएगा नहीं। तो ये सिंपल सी ट्रिक है आपके सैमसंग के डिवाइस की और आपने पूरा देखना है कैसे करना है। और दोस्तों, ये जो ट्रिक है आपके किसी भी सैमसंग डिवाइस में वर्क करती है, चाहे आपके पास एम सीरीज़ का हो, एस सीरीज़ का हो, जे सीरीज़ का, ए सीरीज़ का, कोई भी सैमसंग का डिवाइस आपके हाथ में होना चाहिए। तो आपने ये ट्रिक जो है कैसे करनी है मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों अब आपने यहाँ पे ध्यान से देखना है कि ट्रिक कौन सी है, ठीक है। तो ट्रिक तो मैं ये बता दूंगा, लेकिन जो लास्ट वाली ट्रिक है ना वो आपने ज़रूर देखनी है। जो पहली ट्रिक है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो पहली ट्रिक हमारी गूगल बार को लेके, ठीक है। आप इस गूगल बार को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, तो कैसे करना है अब यहाँ पे ध्यान से देखना है। कलर, शेप सब कुछ चेंज कर सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। तो कैसे करना है, तो आप सोच रहे होंगे कि कैसे करेंगे, एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने सिंपली यहाँ पे जी वाला ऑप्शन आता है ना, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक कर दिया, क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप ध्यान से देखना क्या करना है आपने, ठीक है। उसके जाना अपने मोर सेटिंग्स पे चले गए। मोर सेटिंग के जाने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिलेगा। फिर आपने कहाँ पे जाना है, यहाँ से देख, ध्यान से देखना है आपने, आपने जाना है यहाँ पे कस्टमाइज विजिट, यहाँ पे जाना है। चले गए। अब देखने वाली बात है यहाँ पे, तो ध्यान से देखना, ठीक है। सबसे पहले आता है हमारा जी का ऑप्शन, गूगल का। तो यहाँ पे जो आपका जी लिखा है ना, यहाँ पे आप गूगल भी कर सकते हैं पूरा, ठीक है, जैसे आपको पसंद आता है। मैंने यहाँ पे गूगल कर लिया, ठीक है। फिर मैं इसको क्लोज़ करता हूँ। फिर मैं नेक्स्ट वाले सेटिंग में जाता हूँ। यहाँ पे ये आ गई हमारी शेप। तो आप गूगल बार की शेप को कैसे चेंज करेंगे, ये देखो इस तरह हो गई, बिल्कुल इस तरह हो गई। तो कोई भी शेप आप जो आपको पसंद होगी, फॉर एग्जांपल मुझे ये वाली शेप पसंद है तो मैं इसे सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। अब देखने वाली बात यहाँ पे है, जो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वो है हमारा थीम वाला। मतलब कि अब आप इसकी थीम चेंज कर सकते हैं, मतलब कलर चेंज कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं जी पे क्लिक करूँगा, इसमें ये ब्लैक हो गया, बैकग्राउंड मेरा ब्लैक हो गया, ठीक है। तो आपका जो नॉर्मल वाला आ गया कलर, ठीक है। मुझे ये पसंद है, मैं यही रखूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पे कस्टमाइज़ करूँगा इसके कलर्स को। देखते हो इसका जो बैकग्राउंड कलर है ना, वो अपने हिसाब से आप कस्टमाइज़ यहाँ से कर सकते हैं, जो भी आपके पसंद का है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कर देता हूँ, ठीक है। मान लो कि मैंने ग्रीन कर दिया, फिर इसको ग्रीन को मैं नीचे वाले से डार्क या लाइट कर सकता हूँ। यहाँ से कलर, ये ज़्यादा डार्क हो गया, ये लाइट हो गया। अपने हिसाब से आप यहाँ पे जैसे आपको सही लगता है आपने सेट कर लेना, ठीक है। उसके बाद जो थर्ड वाला ऑप्शन आता है हमारा, फोर्थ सॉरी फोर्थ ऑप्शन आता है, वो बहुत ही कमाल का है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये है सी थ्रू, मतलब कि ट्रांसपेरेंसी कितनी ज़्यादा रखना चाहते हैं आप, इसकी कम करना चाहते हैं, मतलब कि ट्रांसपेरेंसी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं इसको थोड़ा लाइट रखूँगा तो काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ पे, ठीक है। इस तरह रखूँगा इसको मैं। तो इस तरह जो है आपने कर लेना है। फिर क्या करना है, आप ध्यान से देखना आपने। उसके बाद आपने डन पे क्लिक करना है, यहाँ पे कर दिया। फिर आपने बैक आ जाना है। देख सकते हो मेरा जो गूगल बार है वो यहाँ पे कस्टमाइज़ हो चुका है। है ना कमाल की ट्रिक। ऐसे आप किसी भी सैमसंग के डिवाइस का गूगल बार कस्टमाइज़ कर सकते हैं बिना किसी एप्लीकेशन से, ठीक है। अब जो लास्ट ट्रिक है वो है हमारा वॉलपेपर। जैसे कि मुझे बहुत ही सारे कमेंट्स आ रहे थे कि भाई आपने वॉलपेपर कहाँ से डाउनलोड किया, कहाँ से किया, तो मैं इसका लिंक दे दूंगा। ये लिंक क्या है एक्चुअली, बेसिकली ये एप्लीकेशन है जिसमें आपको सैमसंग के सभी वॉलपेपर यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाके सभी वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं। सैमसंग के सभी फ्लैगशिप वॉलपेपर वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे और भी मिल जाएंगे, जो पसंद का आप वहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। सो बाय बाय, ठीक है, जय हिंद, वंदे मातरम।